डियर व्यूअर्स, हमारे दृष्टि पीसीएस चैनल पर अब से हर रोज शाम छह बजे राज्य विशेष करंट अफेयर्स देखना न भूलें। धन्यवाद।
Drishti IAS के Daily Current News प्रोग्राम में आपका स्वागत है। Daily Current News में चर्चा का विषय है NEET-UG परीक्षा में ऊपरी आयु सीमा हटी। राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा यानी NEET-UG की ऊपरी आयु सीमा को हटा दिया गया है। यह घोषणा राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग यानी National Medical Commission द्वारा की गई। अभी तक NEET-UG के लिए आवेदन की अधिकतम उम्र 25 वर्ष थी, यानी कि 25 वर्ष से अधिक उम्र वाले उम्मीदवार आवेदन के पात्र नहीं होते थे। इस फैसले से चिकित्सा शिक्षा को नया आयाम मिलेगा, साथ ही देश में चिकित्सकीय आधार भी मजबूत होगा। ऊपरी आयु सीमा की छूट इसी वर्ष यानी NEET-UG 2022 से ही लागू होगी। यह निर्णय चौथी एनएमसी की बैठक में 21 अक्टूबर 2021 को लिया गया था। इस आशय के लिए स्नातक चिकित्सा शिक्षा पर विनियम उन्नीस सौ सत्तानवे में उपयुक्त रूप से संशोधन करने के लिए आधिकारिक अधिसूचना की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इस कदम से मेडिकल शिक्षा के लिए आवेदक उम्मीदवारों की संख्या बढ़ेगी, जिससे हमें अधिक डॉक्टर मिल पाएंगे। जान लेते हैं एनएमसी यानी राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के बारे में। इसकी स्थापना भारतीय चिकित्सा परिषद अधिनियम 2019 के तहत की गई। इसका लक्ष्य देश के हर भाग में उच्च स्तरीय चिकित्सीय सेवा और सुविधा उपलब्ध करना है। आयोग के कार्यों में शामिल है चिकित्सा विद्यालयों को मान्यता देना, चिकित्सकों का पंजीकरण और चिकित्सा पद्धति की निगरानी एवं बुनियादी ढांचे का मूल्यांकन करना। प्रिय व्यूअर्स, इसी टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए Drishti IAS English YouTube channel.